Hello everyone, welcome back to my channel. तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं आज हमारा जो सीरीज़ हमने स्टार्ट किया है जनरल हिंदी का, सामान्य हिंदी का, ठीक है। तो उसका ये थर्ड वीडियो, इसके पहले मैंने 21 का 22 का डाल दिया है, अभी 2016 का हम देख रहे हैं। हम कम से कम चार या पाँच साल का सामान्य हिंदी का करके जाने वाले हैं, जिससे कि हमें वहाँ पे जाके दिक्कत ना आए एग्ज़ाम के टाइम पे। और अभी एडमिट कार्ड निकल चुका है, बहुत सारे लोगों ने डाउनलोड कर लिया है, और अगर किसी को दिक्कत आ रही होगी तो वो मैं स्टोरी पे लिंक आज डाल दूँगी कि किस तरीके से आपको जो है वो अपना एडमिट कार्ड निकालना है। और जहाँ तक है कि ये आप पहले, हाँ ये ध्यान रखना है कि आप फाइव पेपर अगर जनरल हिंदी का कर लेते हो एंड फाइव ही आप जनरल स्टडीज़ का जो इसमें रहता है उसको कर लेते हो, तो इतना आपको समझने के लिए सही हो जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन पूछता है RO-ARO Samiksha Adhikari के एग्ज़ाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम करने वाले हैं अपना सेगमेंट जो आज का 2016 का, ठीक है। तो ये आ, प्री की परीक्षा हुई थी 2016 में, आ, मतलब ये फॉर्म भरा गया था और ये परीक्षा डेट देख लो ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी में ये उन्होंने कराया था। तो देखो यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है, भौतिक का विलोम शब्द क्या है, ठीक है। तो भौतिक का विलोम शब्द होगा आध्यात्मिक। भौतिक का विलोम है आध्यात्मिक। भौतिक एवं आध्यात्मिक विशेषण है, विशेषण शब्द है, और विशेषण का विलोम बता रहे हैं कि सदैव ही विशेषण होता है। तो ये लाइन याद रखनी है आपको, विशेषण का विलोम सदैव विशेषण होता है। विशेषण क्या होता है, जब आप किसी जब किसी चीज़ की विशेषता बताई जाए, जैसे ये कही जाए कि वो वह गाय काली कलर की है, ठीक है, बोला गया, तो जो काली है मतलब काली जो वर्ड मतलब वो बता रहा है कि वो गाय किस कलर की है। जैसे बोल देना वो गाय क्रीम कलर की, सफ़ेद कलर की है, सफ़ेद हो गया, काली हो गया, किसी भी चीज़ को जो बता रही है विशेषण, विशेषता बता रही है उस गाय की, या ये बोल दे कि ये गाय इतनी ज़्यादा दूध देती है, ठीक है, तो कितनी दूध देती है या वो अमाउंट बता दे तो वो और थोड़ा सा उसमें कॉम्प्लिकेशंस हो जाएंगे कि इसमें फिर अनिश्चयवाचक और ये सारी चीज़ें भी आ जाएंगी। तो अभी बस सिंपल सा समझो कि विशेषण का जो विलोम होता है वो सदैव ही विशेषण होता है, ठीक है, ये याद रखनी है कि अगर कोई विशेषण शब्द है उसका विलोम भी विशेषण ही होगा। दूसरा है प्राची शब्द का विपरीतार्थक। विपरीतार्थक मतलब भी विलोम ही होता है, ठीक है। तो प्राची का होगा प्रतीची, मतलब शब्द अनुविलोम की बात करी जा रही है। अब जैसे कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएं जिन्होंने कभी नहीं पढ़ा है कि यहाँ पे तो विपरीतार्थक शब्द बोल रहा है ना, क्या होगा ये, वो विलोम ही होगा, ठीक है।
उसका अपोजिट ही आपको वहाँ पे बताना है। तो इसका ये वाला पहला हो गया, दूसरा इसका होगा प्रतीची। ऐसे ही यहाँ पे शब्द एंड विलोम दिए गए हैं, जैसे प्राची का मतलब होता है पूरब और प्रतीची का मतलब होता है पश्चिम। बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होगा उनके लिए जिन्होंने कभी नहीं पढ़ा है, पर आपको थोड़ा सा ध्यान यहाँ पे देने की ज़रूरत है, जिससे देखो हमारा सबकॉन्शियस माइंड जो होता है, मैं एक बुक आपको स्टोरी पे डाल दूँगी, वो आप पढ़ सकते हो। उसमें एक चीज़ बताई गई है, अगर आपको पढ़नी होगी तो आप बताना, मैं बता दूँगी कौन सी बुक है, पर अभी मैं उसमें एक बताती हूँ क्या कहा गया है कि जो चीज़ हम पढ़ते हैं या सुनते हैं, ठीक है, या आपके सराउंडिंग में जो चीज़ें होती हैं वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में रह जाती है, ठीक है। और फिर उसके बाद जो हमारा कॉन्शियस माइंड होता है, जैसे जो प्रेजेंट सिनेरियो में हम सोचते हैं करते हैं, जब भी हम कोई डिसीज़न लेते हैं, जैसे अभी हम चार ऑप्शन है, ठीक है, तो हमें डिसीज़न लेना है ना, अगर हमें नहीं क्लू है कि ये कौन सा होगा, तो वो जो सबकॉन्शियस माइंड है जो कहीं ना कहीं उसने पढ़ा या देखा होगा या सुना होगा, वो उस समय एक्टिवेट होता है और आपको डिसीज़न लेने में हेल्प करता है। तो ना जिनको ये लग रहा होगा कि ये कॉम्प्लिकेटेड है, अगर वो ये सुन भी रहे हैं तो एग्ज़ाम में उनको थोड़ा सा ध्यान आएगा कि जैसे प्राची का मतलब पूरब बताया गया तो प्रतीची का मतलब पश्चिम है, तो उस तरीके से विपरीतार्थक यानी कि विलोम शब्द वहाँ करके चले आएंगे। उदीची मतलब उत्तर हो गया, ठीक है, ये देखो यहाँ बता रहे हैं ना, उदीची मतलब उत्तर हो गया एंड अवाची मतलब दक्षिण हो गया, करेक्ट। नवीन मतलब नया होता है, प्राचीन मतलब पुराना होता है। तो इस तरीके से देखो ऑप्शन जो दिए गए हैं उसके भी नीचे एक्सप्लेनेशन में दिया गया है, उसके भी विलोम शब्दों को बताया गया है। दूसरा देखो समष्टि का विलोम शब्द है। अच्छा एक चीज़ मैं आपको और यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि सामान्य हिंदी का जो पेपर होता है, जब प्री का होता है तो उसमें सिक्सटी क्वेश्चंस आते हैं और जो मुख्य होता है, ठीक है, प्री होता है और मुख्य होता है, तो जो मुख्य परीक्षा होती है उसमें थर्टी क्वेश्चंस आते हैं, ये आपको जानना ज़रूरी है। समष्टि का विलोम शब्द क्या है? व्यष्टि। इसी तरीके से विशिष्ट का बता दिया गया है, इसी तरीके से अशिष्ट का शिष्ट होता है, अपुष्टि का पुष्टि होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है। कौन सा युग्म गलत है, मतलब कौन सा मिलान जो यहाँ करा हुआ है वो गलत है। तो इससे देखो आप सी आग्रह विग्रह, ये गलत है, ठीक है। सही युग्म इसका जो विलोम की बात करी जा रही है, विलोम की दृष्टि से ये गलत है। आग्रह का दुराग्रह होगा, ठीक है। उसी तरीके से और शब्दों को बताया गया, जैसे विधि का निषेध एंड आवाहन का विसर्जन। बोलते हैं ना कि हम आवाहन कर रहे हैं, ठीक है, पूजन आवाहन कर रहे हैं। पर विसर्जन कब होता है? जब सब चीज़ें हो जाती है ना लास्ट में, तो उसका वही होगा ना अपोजिट, ठीक है। आप स्टार्ट कर रहे हो, आवाहन कर रहे हो, बाद में क्या होता है? विसर्जन होता है। अमीय हलाहल, ठीक है, अमीय का क्या हो जाएगा? हलाहल, और संधि का विग्रह हो जाएगा। संधि विग्रह आप हिंदी में पढ़ा भी होगा आपने। संधि मतलब क्या होता है? किसी के साथ अलायंस बना लेना, ठीक है। और विग्रह मतलब अलग अलग हो जाना, टूट जाना, ठीक है ना, टूटना बिखरना, ठीक है। तो ये इस तरीके से जान लो। विलोम शब्द की दृष्टि से इनमें से सही युग में क्या है? ये होगा आदृत निरादृत, यहाँ पे बताया गया है। इस तरीके से अकीर्ण विकीर्ण नहीं होगा, संकीर्ण विकीर्ण होगा और अदोष सदोष होगा। इस तरीके से सारा बताया गया है यहाँ पे, ये भी आपको देख लेने हैं। आ, क्योंकि हम ब्रीफ में करते हुए चलेंगे जल्दी जल्दी, जिससे हमारी कम टाइम है। और हाँ, आप एग्ज़ाम देने जाने से पहले चार पांच वीडियो जो हमारा, मैं ज़्यादातर कोशिश करूँगी सिर्फ पाँच वीडियो हम डालें, क्योंकि हिंदी के बाद हमें जनरल स्टडी के भी पाँच डालने हैं। एक मैंने ऑलरेडी डाला हुआ है, वो आप जाके देख सकते हो। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, तो यहाँ देखो एक्सप्लेनेशन सिक्स नंबर का दिया हुआ है। डी शुद्ध वर्तनी, शुद्ध वर्तनी वाला होगा इसमें देदीप्याम, देदीप्यमान, ठीक है। विशेषण रूप से प्रयुक्त है, इसका अर्थ है चमकता हुआ, दमकता हुआ, ठीक है। द्वीप यड़ याचन प्रत्यय लगाकर बना हुआ है ये। निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द क्या है? यहाँ पे बता दिया गया है पौराणिक। निम्नलिखित शुद्धों में से शुद्ध वाक्य है, इसमें यह बताया गया है यह कविता अनेक भाव प्रकट करता है। शुद्ध अशुद्ध वाला आप कर ही लेते होंगे। एक पैटर्न भी हम जानते हुए चल रहे हैं कि शुद्ध अशुद्ध के बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं कि कौन सा वाक्य शुद्ध है। देखो फिर से आ गया, तो ये है। इसके बावजूद हम लोगों ने हिंदी लिखने में बहुत भूलें हो जाती हैं। अच्छा, बहुत सारे लोग जो ये देख रहे होंगे, एक बार आपने देखा होगा कि हम ये वाला कई बार गलत करके चले आते हैं, क्योंकि यहाँ पे भूलें लिखी हुई हैं और हमें लगता है हिंदी में कि ये वाला सही हो सकता है, सी वाला। जैसे कि इसके बावजूद भी हम लोगों से हिंदी लिखने में बहुत भूल हो जाती है, क्योंकि हमें लगता है ना भूल हो जाती है, ये करेक्ट होगा, पर यहाँ पे क्या दिया है, भूलें हो जाती है। कई बार इस वजह से भी लोग इसको गलत करके चले आते होंगे। अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, इसमें यह होगा देश का वर्तमान मौजूदा हालत ठीक नहीं है। परंपरा से चली आ रही बात के लिए क्या शब्द युक्त प्रयोग होता है, उसकी बात यहाँ करी जा रही है कि जो परंपरा से चली आ रही हो उसको अनुश्रुति कहते हैं। ये लाइन याद रख लो, क्या पता रिपीट हो जाए क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे है जिसके पास कुछ ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द, कि जिसके पास कुछ नहीं है उसको क्या कहेंगे। इसका एक्सप्लेनेशन भी एक बार देख लेते हैं। परंपरा से जो चली आ रही है प्रतिश्रुति, ठीक है, किसी बात के लिए दिया जाने वाला वचन को कहते हैं प्रतिश्रुति। किसी परंपरा चली वाले वक्त के लिए अनुश्रुति हो गया, ठीक है, जो परंपरा से चली आ रही है। प्रतिश्रुति जब किसी बात के लिए दिया जाने वाला वचन, ठीक है, वचन देते तो उसको प्रतिश्रुति कहते हैं। एंड व्याज स्तुति कहते हैं, निंदा के बहाने स्तुति को कहते हैं, ठीक है। और ये हमने तीन चीज़ें यहाँ से देख ली, अनुश्रुति, प्रतिश्रुति एंड व्याज स्तुति।
अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे हम आ गए हैं, जिसके पास कुछ ना हो, मतलब जिसके पास कुछ भी नहीं है, उस शब्द मतलब उस वाक्य के लिए, जो ये वाक्य है जिसके पास कुछ ना हो, उसके लिए एक शब्द क्या होगा, ये होगा अकिंचन, ठीक है, अकिंचन। इसी तरीके से शब्द वाक्य दिया है अकिंचन, जिसके पास कुछ ना हो, अक्षम्य, जो कुछ करने में सक्षम नहीं है, क्षमता रहित हो जो। और दूसरा अज्ञानी दिया हुआ है, मतलब जो कुछ ना जानता हो, मतलब जिसको कुछ भी ज्ञान ना हो, बोलते हैं ना ये अज्ञानी है, इसको कुछ भी ज्ञान नहीं है। असमर्थ मतलब जिसका, जिसमें सामर्थ्य ना हो, जिसके अंदर सामर्थ्य ना हो। स्वदेश से उत्पन्न होने वाले वाक्यांश के लिए, स्वदेश, स्वेद, स्वेद की बात हो रही ना, स्वदेश, स्वेद, ठीक है, स्वेद से उत्पन्न होने वाले वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो स्वेद से आप देख लो, ये सब तो होंगे नहीं ऑब्वियसली, ऑप्शन दिख रहा है, तो उसके आंसर ही आपको ये बहुत इजी ऑप्शन आपको दिखा कि स्वेद से स्वेदज शब्द उत्पन्न हो रहा है। इस तरीके से स्वेद से उत्पन्न होने वाला स्वेदज हो गया, अंडे से उत्पन्न होने वाला अंडज हो गया, एंड जिसका जन्म शरीर से हो पिंडज, ठीक है, पिंडज, अंडज और स्वेदज, मतलब स्वेद से उत्पन्न होने वाला, अंडे से उत्पन्न होने वाला एंड जो शरीर से जन्म लेता है जैसे कि मनुष्य। ओके, जिसका जन्म शरीर से होता है पिंडज, अंडज, स्वेदज, ये हो गया, यहाँ पे हमने देख लिया, ठीक है, बस इतना ही जानना थी। अपर अपरिणीत किसे कहते हैं? जिसका विवाह ना हुआ हो, मतलब जिसकी शादी ना हुई हो उसको अपरिणीत कहेंगे, और जिसका विवाह हो चुका हो उसको परिणीत कहेंगे, ठीक है। निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए एक शब्द दुर्निर्वार प्रयुक्त होता है, ठीक है, जिससे दूर करना कठिन हो, कि जिससे दूर करना कठिन हो उसके लिए दुर्निर्वार कहते हैं शब्द, और जिससे जीत पाना कठिन हो उसके लिए दुर्जेय शब्द का उपयोग करते हैं। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है। तत्सम तद्भव सबने पढ़ा होगा। तत्सम जो संस्कृत जैसा बोलने में लगता है और तद्भव उसी का हिंदी। तो जीर्ण शब्द देख लो यहाँ पे, वो मैं आपको और भी मैंने सिंपल कर दिया, जो संस्कृत जैसा लगे बोलने में वो आप तत्सम करके आना, और जो हिंदी शब्द की तरह है उसको तद्भव। तो वही बताया गया है, जीर्ण तत्सम है, जीर्ण का तद्भव झीना यानी कि पुराना है। गयंद अर्थ का मतलब हाथी होता है, हाथी को संस्कृत की यानी कि तत्सम, ना कि संस्कृत वर्ड आप यूज़ करेंगे, संस्कृत के जैसा बोध होता है, मतलब बोलने में लगता है, तो वो तत्सम कहलाता है। दही ग्राहक तद्भव शब्द है जिसका तत्सम है दधी और ग्राहक, ठीक है, ये हो गया। आगे बढ़ जाएंगे और देखेंगे कौन सा सेवनटीन पे अगा अगहन, ठीक है, अगहन क्या होता है? अगहन का तत्सम रूप कौन सा है?
अगहन, जैसे बोलते हैं ना चेस्ट, आषाढ़, अगहन, उसकी बात हो रही है जो हिंदू, जो हमारा हिंदू पंचांग का एक महीना है अगहन, उसका तत्सम रूप पूछा जा रहा है, वो होगा अग्रहायण, ठीक है, अग्रहायण। ओके, समझ गए होंगे आई होप आप लोग। तो यहाँ पे हम बस ये कर रहे हैं ना, साथ साथ में ये करते चल रहे हैं कि हमें जो पढ़ना है, जैसे जिन, जिनके पास नहीं होगी प्रीवियस ईयर की बुक या फिर जिनके पास होगी फिर भी साथ में करते, जैसे होता नहीं किसी का साथ कई बार लोगों को चाहिए होता है रिवीजन के लिए, तो वो रिवीजन क्लास मान के आप इसको चलें। निम्नलिखित में से तत्स, तद्भव शब्द है, चौदह शब्द तद्भव है। क्यों? मैंने बोला ना जो संस्कृत जैसा बोलने में लगता है वो तत्सम है, जैसा चतुर्दश, चतुर्थ, चत्वारि, तो ये संस्कृत जैसा प्रतीत हो रहा है। पर चौदह बोलते नहीं हम लोग, चौदह, पंद्रह, सोलह, तो आप ये जान गए ये क्या है, तद्भव है। ओके, वही यहाँ पे दिया है जो संस्कृत शब्द विभिन्न विकार एवं ध्वनि परिवर्तन के साथ हिंदी में प्रयुक्त होता है उसे तद्भव कहते हैं। ठीक है, अभ्यंतर का तद्भव क्या है, वही ना हिंदी, तो अंदर बाहर गहरा ये सब बोला गया, इसका होगा भीतर। अभ्यंतर का तद्भव शब्द भीतर है, अभ्यंतर पूछा जा रहा है, ठीक है, ये देखो तत्सम है ये अभ्यंतर, उसका तद्भव पूछा जा रहा है तो होगा भीतर। गहरा का क्या है, गंभीर, एंड बाहर का है बहिर। ओके, करपट शब्द का तद्भव ये वाला हम पहले भी कर चुके हैं। देखो किस तरीके से रिपीट होता है बहुत बार क्वेश्चन, ये देख सकते हो, बहुत बार इसमें भी आपने देखा होगा रिपीट हुआ है। यहाँ पे तो मैंने बोल दिया ऐसा कि ये रिपीट हुआ है करपट का, जो कि कपड़ा होगा। वह बहुत खाता है इस वाक्य में शुद्ध, देखो शुद्ध वाक्य तीसरा या चौथा क्वेश्चन हम कर रहे हैं शुद्ध आ, का शब्द किस प्रकार का विशेषण है। अब देखो शुद्ध वाक्य का तो हमने तीन किया, अब यहाँ पे जो बात हो रही है वो विशेषण की, विशेषण की हमने दूसरे तीसरे क्वेश्चन ये विशेषण पे हम आए हुए हैं। तो क्या कह रहा है, वह बहुत खाता है, मतलब वो बहुत ज़्यादा खाता है। वाक्य में बहुत शब्द किस प्रकार का विशेषण है, बहुत, देखो बहुत कुछ बता नहीं रहा है कि कितना, कि चार किलो पाँच किलो एक पाव कितना खाता है, एक थाली दो थाली, ऐसा कुछ नहीं बता रहा, बता रहा बहुत खाता है, मतलब ये अनिश्चित है, पता ही नहीं है कितना खाता है। परिमाणवाचक मतलब वो जो बताते ना कि कितना आ, खा रहा है, पर निश्चित परिमाणवाचक भी होता है, अनिश्चित, तो यहाँ पे अनिश्चित है क्योंकि बहुत बोल रहे हैं, पता ही नहीं है कितना खाता है वो, पर बहुत खाता है। इस वाक्य में बहुत शब्द क्या है, अनिश्चित परिमाणवाचक, बहुत शब्द निश्चित परिमाण को नहीं बता पा रहा है, ठीक है, कोई निश्चित नहीं बता रहा है ये, जैसे थोड़ा अधिक कुछ, कुछ खाता है, अधिक खाता है, थोड़ा खाता है, हमें पता ही नहीं ना एग्जैक्ट कितना खाता है, तो वो अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण हो गया। वस्तु को मापा या तौला जा सकता है उसे परिमाणवाचक कहते हैं, ठीक है। तो वही मैंने बताया कि जिसको तौल लो माप लो, पर यहाँ पे क्या है, अनिश्चित है ना, तो अनिश्चित परिमाणवाचक है। जिसकी गणना की जाती है उसके साथ संख्यावाचक विशेषण का प्रयोग किया जाता है। तो जैसे अगर हम पता लेते कि वो इतना खाता है एग्जैक्ट, तो गणनावाचक वहाँ पे गणना की जा सकती थी, तो संख्यावाचक हो जाता, क्योंकि हम संख्या के साथ बता रहे हैं कि वो दो लोग थे, वो उसने दो चीज़ें खरीद के लाई, ठीक है? तो इस तरीके से। निम्नलिखित वाक्यों में से यह वाक्य चुनिए जिसमें गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किया जाता है। तो ये हो गया इसका वन। मतलब क्या बता रहे हैं कि नटखट बालक संगीत नहीं सुन रहा है। मतलब बालक की क्या विशेषता यहाँ पे बता रही, क्या गुण बताया जा रहा है बालक का कि वो नटखट स्वभाव का है। ठीक है, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट हम आगे बढ़ जाएंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे आ गए हैं। सतीश चंचल बालक है। अब चंचल मतलब सतीश बालक है, ये है कि वो किस किस स्वभाव का है आ, सतीश, उसका नेचर क्या है, वो बहुत ही चंचल है। मतलब उसके गुण को बताया जा रहा है कि गुण में, जैसे इसके पहले वाले में क्या हमने यहाँ पे देखा कि वह नटखट, नटखट उसके गुण को बता रहा है। यहाँ पे विशेषण क्या करता है, विशेषता ही तो बताता है ना, तो ये चंचल स्वभाव का है, तो यहाँ पे गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किया गया है। विशेषण के चार भेद होते हैं, ये सब हम पहले भी जो हमने तीन दो तीन किया है अपना, वहाँ पे आप जाओगे प्लेलिस्ट में RO-ARO Hindi general Hindi का मैंने प्लेलिस्ट बनाया है, उसमें आप देखोगे तो हम पहले भी पेपर जो हमने किया है विशेषण ग्रुप ये सबसे रिलेटेड, वहाँ पे देखोगे तो बताया है ऑलरेडी कि गुणवाचक होते हैं, संख्यावाचक होते हैं, परिमाणवाचक होते हैं, सर्वनामिक होते हैं, चार तरह के विशेषण होते हैं। मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है, तो इसका होगा मानस से बना है। और यहाँ पे एक प्रत्यय शब्द में लगता है, इसके पहले अक्षर को दीर्घ कर देता है। मतलब क्या बता रहे हैं कि किसी भी शब्द में, जैसे मानसिक में एक प्रत्यय लगा है, ठीक है, मानस है ना, मानसिक, एक प्रत्यय लगा है, तो कहा जा रहा है कि मानस मूल शब्द है जिसमें एक प्रत्यय लगा दिया गया है। प्रत्यय क्या होता है, प्रत्यय क्या होता है, जो शब्द के पीछे लगता है। जैसे मानस है, मानस है, ठीक है, वन मिनट, जैसे मानस है, अब यहाँ पे बाद में पीछे इसके इक लगा दिया गया, तो क्या कर दिया गया, मानसिक, इक प्रत्यय लगा दिया गया। उपसर्ग क्या होता है, जो पहले लगता है, ठीक है, उपसर्ग शब्द के जो शब्द हैं उसके पहले जो लगता है वो उपसर्ग होता है और बाद में जो लगता है वो प्रत्यय होता है। ये शब्द, ये तो आपको बेसिक पता ही होगा, ठीक है। तो बस यहाँ पे हमने ये देखा। अब देखो आगे बढ़ जाते हैं कि दीर्घ कर देता है। जैसे कह रहे हैं कि मानस मूल शब्द है, इसमें एक प्रत्यय लगा। अब शब्द में जब लगता है एक प्रत्यय तो वो पहले अक्षर को दीर्घ कर देता है अथवा वृद्धि कर देता है। जैसे कि शब्द प्लस एक क्या हो गया, शाब्दिक, दिन प्लस एक दैनिक, धर्म प्लस एक धार्मिक, ठीक है। तो ये एक आंसर इसका हो गया।
चारित्रिक विशेषण शब्द का मूल शब्द क्या है? चरित्र। पता है, चरित्र की ही बात तो करी जा रही है, इसमें भी एक प्रत्यय लगा दिया गया है। इसी तरीके से मौखिक और धार्मिक और आर्थिक, इन सब में एक प्रत्यय लगा हुआ है। मीमांसा शब्द का सही पर्यायवाची शब्द है, इसका होगा समालोचन। मीमांसा का सही, ये हमने देखा पर्यायवाची क्या है, समालोचन। और अन्य इसके पर्याय जो अन्य पर्यायवाची देखो तो है समीक्षा, आलोचना, विवेचना, निरूपण। बिजली शब्द का पर्यायवाची क्या है? सौदामिनी। इसका बहुत सारे लोग को ऑलरेडी पता होगा। तो बिजली शब्द का, बिजली का पर्यायवाची सौदामिनी है। इसके अलग जो और भी पर्यायवाची हैं बिजली के, वो है विद्युत, तड़ित, चपला, दामिनी। चमक शब्द का देखो क्या है, दीप्ति, ठीक है, दीप्ति, द्युति, कांति एंड जगमगाहट है। और प्रकाश का अगर आप देखो तो प्रकाश का क्या क्या है, रोशनी, उजाला और ज्योति। तो ये हमने तीन, जैसे देखो क्यों हमें previous year question करना चाहिए, जैसे हमें बिजली का सौदामिनी पता चल गया, ठीक है, पर अगर आप एक्सप्लेनेशन नहीं पढ़ोगे तो आपको चमक का, प्रकाश का कैसे पता चलेगा, तो वो भी हमें ध्यान में रखना होता है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है, जिसमें से होगा भारती, क्योंकि भारती किसकी पर्यायवाची है, सरस्वती की। और लक्ष्मी की पर्यायवाची और भी है, जैसे रमा, इंदिरा, कमला, विष्णुप्रिया, कमलासना और श्री। श्री मतलब भी लक्ष्मी होता है। सर, सरस्वती की पर्यायवाची में भारती है, बागेश्वरी, वीणावादिनी, वाचा, विद्या, देवी, ये सब सरस्वती के हैं। नेक्स्ट आएंगे, देखो यहाँ क्या कहा जा रहा है कि कपड़ा का पर्यायवाची देखो एक ही आप ये देखो नहीं है। अब इसके पहले जो हमने एक इसी वाले 2016 वाले में ही हमने स्टार्टिंग में क्या पढ़ा, करपट का पर्यायवाची क्या है, ठीक है, तो उसमें कपड़ा आ गया था, करेक्ट। इसमें नहीं पूछ रहा। अब आपको वहाँ पे मैंने एक्सप्लेनेशन में बता दिया था एक्सप्लेनेशन में कि, कि कपड़ा की कौन कौन सी पर्यायवाची है। अब वहाँ से ये एलिमिनेशन मेथड लग जाएगा। आपको पता है कि वस्त्र को भी कपड़ा कहते हैं, पट को भी कपड़ा कहते हैं, दो आपको पता चल गया, दो में आपको कन्फ्यूजन हो गया। वासन मतलब कपड़ा नहीं होता, ये अगर आपको पता है तो आप ये वाला आंसर सही से करके चले आओगे। वासन शब्द कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है, वस्त्र, पट, वासन कपड़ा के पर्यायवाची हैं। तो यही ना कि क्वेश्चन करके ही पहले भी कपड़े का बहुत बार पूछा जा चुका है, I guess कि हर साल ही ये कपड़े का पूछ लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मेघ का पर्यायवाची नहीं है? दामोदर नहीं है। पहली बात तो दामोदर लिखा ही गलत तरीके से गया है, इससे भी आप उसको एलिमिनेट कर सकते हो। दामोदर मेघ का पर्यायवाची नहीं है, मेघ के पर्यायवाची है पयो, देखो पयोधर, जलधर, वार, वारिधर, धराधर, वारिद, बादल, जमूत, नीरद। किसके हो गए, सॉरी किसके हो गए ये, हो गए ये मेघ के।
अभी देखो ये शब्द ही दामोदर ही गलत लिखा है क्योंकि दामोदर होता है, करेक्ट। जिसके पर्यायवाची है जनार्दन, चक्रपाणी जो चक्र लिए हुए हैं, विश्व विश्वंभर, मुकुंद, नारायण, केशव, माधव और चतुर्भुज। तो ये हो गए किसके? दामोदर के। आगे आओ, आविर्भूत का सही विलोम शब्द क्या है? तिरोभूत। और ये यहाँ पे दूसरे का देखो बताया गया, अनास्था का विलोम होगा आस्था, अनेकता का विलोम होगा एकता, अनाविष्ट का विलोम होगा अतिविष्ट। तो ये तो इजी था, ये आपको ऑलरेडी पता होगा। क्षणिक का सही विलोम क्या है? शाश्वत। क्षणिक मतलब क्या होता है? क्षणिक भर के लिए बोलते नहीं है, तो उसका विलोम क्या है? शाश्वत। अल्प का विलोम, अल्प का विलोम यहाँ से देख लो अति होगा, क्षर का विलोम अक्षर होगा और विमुख का विलोम उन्मुख होगा, करेक्ट। अग्रज का विलोम शब्द है अनुज, अग्रज का विलोम शब्द है अनुज, अच्छत का विलोम शब्द है विच्छद और अटल, अटल का विलोम शब्द है चंचल। अटल में क्या बोलते हैं? बोलते हैं ना कि हम अपने जो हमने जुबान दी उस पर हम अटल हैं, मतलब हम आ, उस पर आपको ये कह रहे हैं कि हम उसी पे टिके हुए हैं, अटल है मतलब वो एकदम कन्फर्म है, तो उसका क्या हो जाएगा? चंचल। चंचल तो कुछ भी फिक्स नहीं होता। निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है, कौन सा है ये? डी है। अनुचर परिचर गलत है, दोनों का अर्थ सेम ही होता है, सॉरी दोनों का अर्थ सेवक है, यानी कि सेम शब्द ही बता रहे हैं, पर इसमें क्या बताना है? विलोम बताना है, डिफरेंट होना चाहिए ना। अनुचर का विलोम शब्द बताना है, ना कि सेम अर्थ वाले बताना है, समानार्थी शब्द नहीं बताने हैं। तो मौन का विलोम मुखर है, शानदार का विलोम शर्मनाक है और बर्बर का विलोम सभ्य है। तो ये सही बताया गया, पर गलत कौन सा हो गया? ये वाला। और इसका अनुचर परिचर जो है वो गलत है यहाँ पे। ये आप हमेशा इसको वो कर लेना एग्ज़ाम में कि गलत पूछा जा रहा है या सही पूछा जा रहा है, वरना वहाँ पे आप उल्टा करके चले आओ। विलोम शब्द की दृष्टि से इनमें एक युग्म गलत है और वो कौन सा है? अनाच्छादित एंड परिच्छद, ठीक है, तो ये गलत है, इसका अनाच्छादित होगा, आच्छादित का अनाच्छादित होगा, ना कि ये वाला गलत है, ठीक है। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है विरवत, विवर्त, सॉरी not विरवत, विवर्त, ठीक है। तो शुद्ध अशुद्ध यहाँ पे, सॉरी शब्द और शुद्ध वर्तनी दिया है, चिन्ह इस तरीके से लिखा जाएगा, अनुग्रहित नहीं होगा, अनुग्रहित होगा, एंड विर हड़ी का विरहिड़ी होगा, ठीक है। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है, इसमें ज्योत्सना ही लिखा गया है पर अलग अलग तरह से ज्योत्सना इस तरीके से लिखा जाएगा, लिख लो, सॉरी देख लो, क्या पता रिपीट हो जाए क्वेश्चन। वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है, तो इसमें उत्कर्षता जो है वो अशुद्ध है, करेक्ट। और आगे बढ़ जाएंगे, निम्नलिखित में से एक शब्द शुद्ध वाक्य है, तो ये है प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए कि वह हिंदी की अनेक पुस्तकें पढ़ें। और यहाँ पे भी अशुद्ध शुद्ध, अब देखो आप देख लो, पाँच चार पाँच हम पहले पढ़े थे, छः सात, मतलब दस क्वेश्चन तो शुद्ध अशुद्ध वाक्य करने के आ जाते हैं हिंदी में।
और यहाँ पे है, इसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है। जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा हो, अजात शत्रु कहेंगे उसे। अजात शत्रु आप याद करो कहाँ पे था, हिस्ट्री में भी था अजात शत्रु, तो वो आपने ऑलरेडी I guess पढ़ रखा होगा। आम, इसके बाद देखो अजात शत्रु जिसका कोई शत्रु ना जन्मा हो, अजय जो जीत, जिसे जीता ना जा सके, शत्रुजयी जिसके शत्रु को जीत लिया हो, शत्रुविहीन जिसका कोई शत्रु ना हो। तो हमने सारा पढ़ लिया यहाँ पे। तो एक्सप्लेनेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पे देखना। खोज करने वाला, खोज करने वाले को अन्वेषक कहते हैं, ये लाइन हमको याद रखनी है। शुद्ध हिंदी है तो ये सब पढ़ना पड़ता है, इसमें कोई कॉन्शियस होने वाली बात नहीं है कि मुझे नहीं आती है। खोज करने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द हो गया अन्वेषक। और अनुपम जिसकी उपमा ना हो उसको अनुपम कहते हैं। निवेशक, निवेश करने वाला जो पूंजी लगाता है उसे निवेशक कहते हैं, ये तो सबको पता ही होगा, ठीक है। और परस्पर संबंधता या एकता होता है किसका, अनिव-, अनिवृत्ति का, ठीक है, अनिवृत्ति का। जिसका, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो उसे सुग्रीव कहते हैं। सुग्रीव किसका है, याद करो कहाँ पे था सुग्रीव, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम नॉर्मल भाषा में पढ़े रहते हैं, पर फिर भी हमें ये नहीं पता होता कि सुग्रीव किसे कहते हैं, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो। पृथ्वी से जो संबंध रखने वाला हो उसे पार्थिव कहते हैं, पार्थिव। और सुधीर का अर्थ होगा धैर्यवान। जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा ना हो सके उसे अतीन्द्रिय कहेंगे। जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा ना हो सके, ठीक है, ये हो गया ऑलरेडी। इंद्रियों को जीतने वाला जितेंद्र कहेंगे। एक एक्टर भी हैं जितेंद्र, ठीक है, तो उनके नाम का मतलब क्या हो गया, इंद्रियों को जीतने वाला। इंद्रियों से संबंधित को ऐन्द्रिक कहते हैं। आ, वाक्यांशों और उनके लिए प्रयुक्त शब्दों के लिए निम्नलिखित युग्मों, सॉरी, युग्मों में सही युग्म का चयन कीजिए। तो ये होगा लौट कर आया हुआ जो है वो प्रत्यागत, वाक्यांश शब्द दिया है, लौट कर आया हुआ को प्रत्यांगत कहेंगे, करेक्ट। और वन मिनट, हाँ, लौट कर आया हुआ को प्रत्यांगत कहेंगे। जो स्त्री अनुभव अभिनय करती हो, सॉरी, जो स्त्री अभिनय करती हो, एक्टिंग करती हो, उसे अभिनेत्री कहते हैं। जो व्याकरण जानता हो, व्याकरण का नॉलेज हो, जिसे ग्रामर जानता हो जो, उसे व्या-, व्याकरण कहेंगे। आँखों से परे जो हो उसे परोक्ष या अप्रत्यक्ष कहेंगे, और आँखों के सामने जो हो उसे प्रत्यक्ष कहेंगे, ठीक है। आँखों के सामने प्रत्यक्ष, आँखों से परे यानी कि आँखों से दूर हो जो, उसे अप्रत्यक्ष कहेंगे या परोक्ष कहेंगे। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द की बात करी गई है, जो संस्कृत जैसा मैंने ऑलरेडी आपको बताया था, तो ओष्ठ होगा, क्योंकि उछाह, उल्लू, उजाला वो हिंदी जैसे बोलने में लग रहे हैं, तो जो मैंने बोला था संस्कृत जैसे लगे वही क्या कहलाते हैं, तत्सम। तो ओष्ठ शब्द यहाँ पे होगा। तद्भव तत्सम, होठ का ओष्ठ हो गया, उछाह का उत्साह हो गया, उत्साह को क्या कहेंगे, उछाह कहेंगे तद्भव में, याद रखना है आपको। उज्जवल का उजाला हो जाएगा, उल्लू का उलूक हो जाएगा। अब ये वाली लाइन याद रख लेना, थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है।
ठीक है, उत्साह और उत्साह का, ठीक है, ये हिंदी जैसा बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं प्रतीत हो रहा है। परिवा का तत्सम रूप क्या है? प्रतिपदा। परिवा तत्सम तत्सम प्रतिपदा है इसका। हिंदी माह के प्रत्येक पक्ष के प्रथम तिथि को प्रतिपदा कहते हैं, ठीक है। तो जो हिंदी माह मतलब हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग जो प्रत्येक पक्ष, जो पक्ष होता है ना, कौन सा, शुक्ल पक्ष, कृष्ण पक्ष, आपने पक्ष की बात पढ़ी होगी ना, तो उसके प्रथम तिथि को प्रतिपदा कहते हैं। निम्नलिखित तत्सम तद्भव शब्दों का युग युंगत है, संगत युक्त युक्त है, युक्त है, ठीक है। ये प्रोनाउंसिएशन देखो, जिस तरीके से कई बार इंग्लिश शब्द के बहुत सारे प्रोनाउंसिएशन थोड़े से टफ होते हैं, सेम एज हिंदियों में भी होते हैं, ठीक है। तो बस हमें एग्ज़ाम निकालने से मतलब है, इतना ज़्यादा उस पर नहीं जाना है, पर हाँ गलत करके नहीं आना है, ये याद रखना है। तो इसका यही हो जाएगा, ठीक है। पलंग का क्या होता है तत्सम तद्भव की बात करी गई है, इसमें से कौन सा संगत युक्त है, युक्त है, ठीक है, याद रखना है। यहाँ से आगे देखेंगे हम, उसके बाद ये वाला सेम वही दिया हुआ है, तत्सम तद्भव पूरा दिया हुआ है, सत्य का सच, घोटक का घोड़ा, घट का घड़ा, तो ये सारी दिए चीज़ें दी हुई गई। ये दोनों तो आपको ऑलरेडी पता होगा तीनों। और यहाँ पे कहा गया जा रहा है निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है, आंसू इसका होगा। कपित्थ का तद्भव शब्द क्या था है, और कर कपूर का कर्पूर है, ये तो हमने ऑलरेडी पढ़ा है, केला का कदली और खजूर का खुरजर होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है? वही ना, दो क्वेश्चन गुणवाचक से रिलेटेड आए, तीसरा भी क्वेश्चन गुणवाचक से रिलेटेड आ गया, तो इसका होगा उचित। उचित शब्द गुणवाचक विशेषण है। पांचवा, तीन शब्द, ये सब क्या है? निश्चित संख्यावाचक। देखो अनिश्चित हमने पढ़ा था ना, जो बहुत बोला था ना उसने कि वो बहुत खाता है, तो वहाँ पे अनिश्चितवाचक, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण था, लेकिन यहाँ पे संख्या, निश्चित संख्यावाचक। क्यों? निश्चित मतलब फिक्स नम, और संख्यावाचक एक नंबर को, फिक्स नंबर को बता रहा है, मतलब पांचवा, तीन को, ठीक है। लेकिन पाँच कुछ नहीं होगा, कुछ अनिश्चित संख्यावाचक या परिमाणवाचक कह सकते हो, जो कि वहाँ पे हमने पढ़ा था कि वह बहुत खाता है, तो उसमें एग्जाम्पल के तौर पे कुछ भी वहाँ पे आया था, बहुत, थोड़ा, कुछ, ठीक है। और जैसे कि पाँच, तीन, तो ये निश्चित है और उचित गुणवाचक विशेषण है। निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है? तो इसमें होगा सुंदर। सुंदर विशेषण संज्ञा से नहीं बना है और ये विशेषण विकारी और अविकारी दोनों होते हैं, इसमें बता रहे हैं, और अपने मूल रूप से बने होते हैं, जैसे सुंदर, पीला, गोरा, सुडोल, भारी, चंचल। और कुछ विशेषण संज्ञा शब्द में प्रत्यय लगाकर बनते हैं, जैसे धार्मिक और चमकीला। चमकीला में कौन सा प्रत्यय है? ईला प्रत्यय, ये पता होना चाहिए आपको, क्योंकि एक प्रत्यय के बारे में हमने बहुत सारे डिस्कशन ऑलरेडी किया था।
निम्नलिखित में से किस शब्द में उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण विशेष का प्रयोग किया गया है, जिसमें ये होगा परमानंद कक्षा में सबसे होशियार छात्र है। परमानंद कक्षा में सबसे होशियार छात्र में उत्तमावस्था विशेषण गुणवाचक विशेषण विशेष का प्रयोग किया गया है। अब तीन अवस्थाएं होती हैं विशेषण की, ये याद रखना है। वहां पे हमने जो पढ़ी थी कितने प्रकार पढ़े थे, पर अवस्थाओं में एक चीज़ और देख लो, आ, मूलावस्था होता है, उत्तरावस्था होता है एंड उत्तमावस्था होता है। मूलावस्था उसे कहते हैं जिसमें संज्ञा या सर्वनाम समान स्थिति का बोध कराते हैं, उसको कहते हैं, जैसे मोहन अच्छा लड़का है। उत्तरावस्था दो संज्ञा या सर्वनाम की तुलना जहाँ पे की जाती है वो उत्तरावस्था होता है, जैसे महेश राहुल से अच्छा है, कंपैरिजन जहाँ किया जा रहा है वो उत्तरावस्था हो जाएगी। और जहाँ पे बस सामान्य बात की जा रही है कि वो अच्छा लड़का है, वो अच्छी लड़की है, तो ये सामान्य स्थिति यानी उत्तमा एंड उत्तरा जहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है। और उत्तमावस्था, मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था जिसमें दो से अधिक संज्ञा या सर्वनाम की तुलना करी जाती है करके एक को सबसे अच्छा या सबसे बुरा बताया जाता है, ठीक है। मतलब दो संज्ञा या सर्वनाम की तुलना करके एक को सबसे अच्छा या बुरा बताया जाए वहाँ पे, जैसे अकबर सबसे अच्छा है तो बहुत सारे लोगों को इंक्लूड कर लिया गया। इसमें दो लोग को बताया गया था ना कि महेश राहुल से अच्छा है, महेश की, महेश और राहुल की कंपैरिजन हुई, पर अकबर सबसे अच्छा है, यानी कि सबको इंक्लूड कर लिया गया है, तो वो कौन सा हो जाता है, उत्तमावस्था। ओके, सौर किस शब्द से बना विशेषण है, किस मूल शब्द से बना विशेषण है, तो वो सूर्य है, ये तो आपको पता है। अब इसको आप कैसे भी करके आ सकते हो, गलत क्यों नहीं होगा आपका। सौर ऊर्जा की बात आजकल चल रही है, ठीक है, सौर ऊर्जा की बात चल रही है, तो वो किससे, सनलाइट के प्रेजेंस में ही हो रहा है ना, तो ये तो करके ही आ सकते हो, सौर सूर्य से रिलेटेड है, ये आप कर सकते हो। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है, अग्नेय विशेषण है यहाँ पे, अग्नेय शब्द विशेषण है, आ, आग संज्ञा शब्द है जिसका तत्सम अग्नि होता है, तो यहाँ पे पूरा इन्होंने बता दिया कौन सा शब्द विशेषण है। और यहाँ पे आग जो दिया गया है ये तद्भव है। ओके, अब आगे आ जाएंगे। आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या है? पर्यायवाची आप पता है ना कि एक शब्द है उसकी तरह बहुत सारे ऐसे उसके शब्द होंगे जो कि सेम मीनिंग के होंगे, समानार्थी भी आप कह सकते हो, लेकिन इसके लिए यूज होता है शब्द पर्यायवाची। तो इसका होगा शून्य। आकाश, आकाश की पर्यायवाची और क्या क्या है? आकाश को और क्या क्या कह सकते हैं हम? शून्य कह सकते हैं, गगन कह सकते हैं, नभ कह सकते हैं, अंबर, व्योम, ये सब कह सकते हैं। प्रभा को क्या क्या कह सकते हैं? प्रभा को चमक कह सकते हैं, ज्योति, दीप्ति, कांति, छवि, आभा, ये सब कह सकते हैं। सोना, एक सोना जो है उसके पर्यायवाची कनक होगा, ठीक है। सोना की पर्यायवाची कनक है, इसके और सोना के देखेंगे हम पर्यायवाची तो उसमें स्वर्ण होगा, सुवर्ण होगा, पुष्कल होगा, हेम, हाटक, कंचन, ठीक है। कनक शब्द बहुत सारे सॉन्ग में भी यूज़ किया गया है सोने शब्द को बताने के लिए।
ठीक है, तो ये हो गया। अर्क का बता रहे हैं यहाँ पे क्या क्या होगा, सूर्य, भानु, भास्कर, दिनेश, दिवाकर, ये बुरा वहाँ पे बता दिया गया है कि सूर्य का होगा वो। उसके प्राण पखेरु उड़ गए, इस शब्द में पखेरु शब्द क्या है, तो ये पंछी को बताया गया, ये तो आप लगा ही सकते हो, ठीक है, आ, क्या बोलते हैं, गेस वर्क कर सकते हो यहाँ पे। तो अन्य प्राय क्या क्या है, अंडज, विहग, खग, विहग, शकुन, पंतक, परिंदा, चिड़ी, चिड़िया। आ, फिर ये यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है? याद रखना लाइन, चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं पूछ रहा, नहीं है। तो सुधांशु, सुधाकर, सुधाधर है, सलील नहीं है, क्योंकि सलील चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है बल्कि पानी का पर्यायवाची है। पानी के अन्य पर्यायवाची देखोगे तो नील, तोय, अंबु, अनवारी होगा, और सुधांशु, सुधाकर, सुधा, सुधाधर, मयंक, शशि, चंद्र, राकेश, ये सब चंद्रमा के पर्यायवाची हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, प्रीलिम जो आते हैं आ, हिंदी में, निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द माता का पर्यायवाची है, माता शब्द के पर्यायवाची नहीं है, याद रखना। गलती क्या हो सकती है, माता की पर्यायवाची सोच के हम कर ले, नहीं है, इसमें अंबु नहीं है, अंबु माता की पर्यायवाची नहीं है, अपितु पानी का पर्यायवाची है, ठीक है, अंबु और अम्ब, अम्बा जननी, मातृधात्री माता के पर्यायवाची हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, हमने डिस्कस कर लिया। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, ठीक है, तो लाइक करें आप वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लोग को शेयर करें। चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching. और प्लेलिस्ट में आप जाके और भी वीडियो देख सकते हो। Thank you.